हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttarakhand GK test series part 79 के बारे में। और ये सीरीज हमारी उत्तराखंड पोस्टमार्टम क्लास के नाम से जानी जाती है, जो कि आपके उत्तराखंड के सभी आगामी एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है। अगर आपने इससे पहले के 78 पार्ट नहीं देखे हैं तो आप उसे हमारे चैनल पर प्ले लिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। और दोस्तों, अगर आप उत्तराखंड के आगामी एग्जाम्स हेतु उत्तराखंड के या फिर टोटली यूके ट्रिपल एस के पैटर्न के अकॉर्डिंग प्रैक्टिस सेट लेना चाहते हैं या प्रैक्टिस सेट लगाना चाहते हैं तो प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy trick जरूर डाउनलोड कर लें। वहां पर आपको प्रैक्टिस सेट के पेड कोर्सेज भी मिल जाते हैं और फ्री में भी कई सारी टेस्ट सीरीजेस मिल जाती हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। वीडियो पसंद आती है लाइक जरूर करें, कमेंट जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को जरूर शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, जो प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको होमवर्क भी दिया था कि 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम पुरुष साक्षरता किस जिले की है। तो सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला है दोस्तों हमारा कौन सा? हरिद्वार। तो आंसर हो जाएगा क्या? हरिद्वार। सबसे कम पुरुष साक्षरता हरिद्वार की है, तो सबसे अधिक पुरुष साक्षरता किसकी है दोस्तों? तो यह है रुद्रप्रयाग जनपद की। तो दोस्तों अब हम करते हैं साक्षरता का पोस्टमार्टम। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड की साक्षरता का पोस्टमार्टम करते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड की साक्षरता दर कितनी थी दोस्तों? 78.82% थी टोटल साक्षरता दर। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड की पुरुष साक्षरता दर कितनी थी दोस्तों? ये थी 87.40%। और 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड की महिला साक्षरता दर कितनी थी दोस्तों? 70.01% के आसपास थी। ठीक है, ये 339 के आसपास में। देखिए दोस्तों, उत्तराखंड का कोई भी एग्जाम हो, जनसंख्या वाले टॉपिक से 2 से 3 प्रश्न हर एग्जाम में बनते हैं। तो ये टॉपिक तो बिल्कुल रट्टा मार लो आप लोग। मैंने इससे पिछली वीडियो में भी बहुत कुछ करा रखा है, तो जितने फैक्ट मैं बता रहा हूं इन्हें सब आपको याद होने चाहिए। टोटल साक्षरता 78.82%, पुरुष साक्षरता 87.39% के आसपास और महिला साक्षरता है 70.01% के आसपास। अब यहां से अगला पॉइंट बनता है दोस्तों कि साक्षरता के अनुसार या उत्तराखंड में सर्वाधिक साक्षरता किस जनपद की है? तो सर्वाधिक साक्षरता है दोस्तों किसकी? देहरादून जनपद की। और उत्तराखंड में सबसे कम साक्षरता किस जनपद की है? तो सबसे कम साक्षरता है दोस्तों उधम सिंह नगर जनपद की। सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? देहरादून। और सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है दोस्तों हमारा? वो है उधम सिंह नगर जनपद। अब यहीं से बात आती है, अगला प्रश्न आता है कि उत्तराखंड में सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? वो है रुद्रप्रयाग। और उत्तराखंड में सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला कौन सा है, जिला कौन सा है, या सर्वाधिक महिला साक्षर वाला जिला कौन सा है? वो है दोस्तों देहरादून। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला है दोस्तों क्या? रुद्रप्रयाग। और सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला है दोस्तों कौन सा? देहरादून। अगला प्रश्न यहीं से बनता है कि उत्तराखंड में सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला है, तो उत्तराखंड में सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला है दोस्तों कौन सा हमारा? सॉरी हरिद्वार, जो कि ये प्रश्न में पूछा गया, सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? हरिद्वार। और उत्तराखंड में सबसे कम महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है दोस्तों? वो है उत्तरकाशी। कौन सा है दोस्तों? उत्तरकाशी है। तो ये सभी पॉइंट आपको दोस्तों एग्जैक्टली याद होने चाहिए जो भी मैंने आपको बताए हैं साक्षरता के बारे में। आपसे यहाँ पे या तो पूछ लेगा कि कितनी साक्षरता है, पुरुषों की कितनी है, महिलाओं की कितनी है। फिर प्रश्न पूछ लेगा कि कौन सा पुरुष साक्षरता में प्रथम है, कौन सा महिला साक्षरता में है, कौन सा लास्ट है, कौन सा फर्स्ट है, इस टाइप से आपसे प्रश्न पूछ लेगा। अब यहीं से प्रश्न बनता है दोस्तों कि अगर हम भारत के संदर्भ में बात करें तो उत्तराखंड की साक्षरता के क्रम में या भारत की साक्षरता के क्रम में उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है, तो उत्तराखंड का भारत में साक्षरता के क्रम में दोस्तों सत्रहवां स्थान है। भारत के सभी राज्यों में दो हजार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड की साक्षरता कितनी, सत्रहवें स्थान पर है। अब अगर आपसे पूछे कि पुरुष साक्षरता में उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है, तो पुरुष साक्षरता में दोस्तों उत्तराखंड का भारत में तेरहवां स्थान है। और वहीं महिला साक्षरता में उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है, महिला साक्षरता में उत्तराखंड का भारत में दोस्तों बीसवां स्थान है। इसी के साथ में हमारे एक से दो पॉइंट दोस्तों और यहाँ पे आते हैं कि उत्तराखंड में जो हमारी ग्रामीण साक्षरता है वो कितनी है। तो ग्रामीण साक्षरता ये प्रश्न दोस्तों अभी हाल ही में जो हमारा वैयक्तिक साहित्य एग्जाम पेपर होता है इसमें पूछा गया था। तो उत्तराखंड राज्य में ग्रामीण साक्षरता कितनी है, seventy six point three one percent है। और वहीं उत्तराखंड में नगरीय साक्षरता कितनी है दोस्तों, ये है eighty four point four five percent, eighty four point four five percent. तो ये पॉइंट आपको डायरेक्टली याद रखने हैं। अगला प्रश्न ये बनता है दोस्तों कि उत्तराखंड राज्य के कितने जिलों की साक्षरता राष्ट्रीय साक्षरता की दर से अधिक है। तो राष्ट्रीय साक्षरता कितनी थी हमारी दो हज़ार ग्यारह की जनगणना अनुसार 73%। तो उत्तराखंड के सभी दोस्तों तेरह जिलों की जो साक्षरता है वो राष्ट्रीय साक्षरता की दर से अधिक है। ठीक है, इतने पॉइंट आपको डायरेक्टली याद रखने हैं। अब दोस्तों यहीं से एक से दो पॉइंट और बात कर लेते हैं कि उत्तराखंड में जो कुछ और पॉइंट आते हैं जो एग्जाम में पूछे आते हैं कि उत्तराखंड में क्षेत्रफल की दृष्टि के अनुसार उत्तराखंड का सबसे बड़ा जिला कौन सा है, चमोली दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि के अनुसार उत्तराखंड का सबसे बड़ा जिला है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का सबसे छोटा जिला कौन सा है, वो भी दोस्तों चमोली ही, सॉरी चंपावत है। सबसे छोटा जिला है चंपावत और सबसे बड़ा जिला यानी कि सर्वाधिक क्षेत्रफल किस जनपद का है, चमोली जनपद का। और सबसे कम क्षेत्रफल किस जनपद का है, चंपावत जनपद का है। ठीक है, और दोस्तों जनसंख्या वाली मैंने प्लेलिस्ट पर वीडियो बनाई हुई है, आप वो वीडियोस को जरूर देख लीजिएगा। ठीक है, अगला पॉइंट बनता है कि उत्तराखंड में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, तो उत्तराखंड में सर्वाधिक जनसंख्या दोस्तों हरिद्वार जनपद की। और उत्तराखंड में सबसे कम जनसंख्या वाला जनपद कौन सा है, तो उत्तराखंड में सबसे कम जनसंख्या दोस्तों किसकी, रुद्रप्रयाग जनपद की। अगला पॉइंट बनता है कि उत्तराखंड में सर्वाधिक दस की वृद्धि दर किस जनपद की है, तो उत्तराखंड में सर्वाधिक दस की वृद्धि दर है दोस्तों हमारी कौन सी, उधम सिंह नगर जनपद की। और वहीं उत्तराखंड में सबसे कम दस की वृद्धि दर कौन से जनपद की दोस्तों, वो है हमारी पौड़ी गढ़वाल जनपद की। अगला पॉइंट ये बनता है दोस्तों यहीं से कि उत्तराखंड में सर्वाधिक जनघनत्व किस जनपद का है, तो हरिद्वार जनपद का जनघनत्व सर्वाधिक है। और वहीं उत्तराखंड में सबसे कम जनघनत्व किस जनपद का है, तो उत्तरकाशी जनपद का जनघनत्व सबसे कम है। अगला बात आता है दोस्तों क्या, लिंगानुपात, कि उत्तराखंड में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जनपद कौन सा है, वो है अल्मोड़ा। और उत्तराखंड में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला जिला कौन सा है दोस्तों, वो है हरिद्वार। अगला पॉइंट यहां से दोस्तों आता है कि उत्तराखंड में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? वो है देहरादून। और उत्तराखंड में सबसे कम नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है दोस्तों? वो है बागेश्वर। तो ये जो टर्म है ये आपको डायरेक्टली याद होनी चाहिए दोस्तों, जैसे एग्जाम में पूछे जाते हैं वैसे ही आपको ये याद रखने हैं। बाकी साक्षरता कितनी है, दस की वृद्धि दर कितनी है, जनघनत्व कितना है और ग्रामीण जनसंख्या नगरीय जनसंख्या का अनुपात क्या है, ये सब मैं दोस्तों आपको अपनी पहली वीडियोज में बता चुका हूं, आप उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि राज्य में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है। अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही दोस्तों आपको बताया था लिंगानुपात क्या होता है कि प्रति हजार पुरुषों में स्त्रियों की जो भी संख्या होती है उसे हम कहते हैं क्या, लिंगानुपात। तो 2011 की जनगणना के अनुसार बात करें तो उत्तराखंड में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है दोस्तों? वह है हमारा हरिद्वार जनपद। कौन सा जनपद है दोस्तों सबसे कम लिंगानुपात वाला? हरिद्वार जनपद है, जहां का लिंगानुपात कितना है? 880। चलो आप लिंगानुपात का भी पोस्टमार्टम कर लेते हैं यार, आ ही गया तो। सर्वाधिक लिंगानुपात कहाँ का है? सबसे अधिक लिंगानुपात है अल्मोड़ा का, और सबसे कम लिंगानुपात कहाँ का है दोस्तों? वो है हरिद्वार का। ये तो क्लियर हो गया। अब 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड का लिंगानुपात कितना था दोस्तों? तो लिंगानुपात था कितना? नौ सौ तिरसठ। नौ सौ तिरसठ। दो हजार ग्यारह की जनगणना के अनुसार कितना था? ये था नौ सौ तैंतालीस। तो कितने की वृद्धि हुई थी? अगर आपसे डायरेक्टली ये प्रश्न पूछा जाता है कि उत्तराखंड के लिंगानुपात में 2011 में कितने की वृद्धि हुई थी, तो नौ सौ तैंतालीस से दोस्तों सीधे सीधे हमारा कितना नौ सौ तिरसठ हो गया था, तो 20 की वृद्धि हो गई थी, ये आप कह सकते हैं। अब यहीं से प्रश्न आता है कि लिंगानुपात के अनुसार उत्तराखंड का भारत में कौन सा स्थान है? तेरहवां स्थान है। उत्तराखंड का ग्रामीण क्षेत्रों का लिंगानुपात कितना है? हजार में से हजार है। और उत्तराखंड में शहरी क्षेत्रों का लिंगानुपात कितना है दोस्तों? शहरी क्षेत्रों का लिंगानुपात है आठ सौ चौरासी। ओवरऑल लिंगानुपात कितना हो जाता है? नौ सौ तिरसठ। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली याद रखना है। सर्वाधिक लिंगानुपात अल्मोड़ा का है और सबसे कम लिंगानुपात कहाँ का है? हरिद्वार का है। अगला प्रश्न ये बनता है दोस्तों कि शहरी क्षेत्र और मैदानी क्षेत्र का भी मैंने आपको बता दिया। इतने पॉइंट आपको यहाँ से लिंगानुपात से याद रखने हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि किस जनजाति में फुलदेई को गोगा कहा जाता है? तो फुलदेई को गोगा किस जनजाति में कहा जाता है दोस्तों? ये कहा जाता है जौनसारी जनजाति में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? वो हो जाएगा जौनसारी जनजाति। अब जौनसारी जनजाति के बारे में थोड़ा बहुत दोस्तों बात कर लेते हैं कि जो हमारी जौनसारी जनजाति है उत्तराखंड राज्य की सबसे मतलब दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है, ठीक है। उत्तराखंड राज्य में सर्वाधिक कौन सी जनजाति निवास करती है दोस्तों? वो है हमारी थारू जनजाति। या उत्तराखंड में सर्वाधिक कौन सी जनजाति की जनसंख्या निवास करती है? वो है थारू। और दूसरे स्थान पे दोस्तों हमारा क्या है? जौनसारी। तो उत्तराखंड राज्य का दूसरा सबसे बड़ा जनजाति समूह कौन सा है? वो है दोस्तों हमारा कौन सा? जौनजा जौनसारी जनजाति समूह, जो कि मेनली जौनसार बाबर वाले क्षेत्र में, जो कि हमारा देहरादून का एरिया है, उसमें निवास करते हैं। साथ ही टिहरी के जौनपुर क्षेत्र में भी हमारे जौनसारी लोग निवास करते हैं। और जो हमारा उत्तरकाशी का थोड़ा बहुत क्षेत्र होता है, ठीक है, जौनसार बाबर से जो लिंक हुआ रहता है, वहां पे भी हमारे जौनसारी लोग निवास करते हैं, ठीक है। तो जौनसारी जनजाति उत्तराखंड राज्य का सबसे दूसरा सबसे बड़ा जनजाति समूह है। और साथ ही साथ गढ़वाल का सबसे बड़ा जनजाति समूह भी कौन सा है दोस्तों? जौनसारी जनजाति समूह ही है, जिसमें फूललोई को गोगा कहा जाता है। अब यहीं से दोस्तों प्रश्न एक बनता है दोस्तों कि उत्तराखंड की कौन सी जनजाति दीपावली माह को एक महीने के बाद मनाती है, राष्ट्रीय दीपावली के एक माह बाद मनाती है, तो वो जनजाति हमारी दोस्तों जौनसारी ही है, ठीक है।
और दीपावली इनका एक प्रसिद्ध त्यौहार भी माना जाता है। और ये दीपावली में दीप मतलब दीप दीपक के अलावा भीमल की लकड़ी का हौला जलाते हैं, ठीक है। और हौला खेल आपने सुना होगा, हौला गीत, इस टाइप से यहाँ पे गीत भी गाते हैं, महासु देवता के गीत गाते हैं। और भैलो खेला जाता है इस दिन। भैलो किस त्यौहार के अवसर पर खेला जाता है, एग्जाम में भी प्रश्न पूछा गया तो दीपावली के त्यौहार के अवसर पर यह खेला जाता है। इसी के साथ ही सर्वाधिक जनसंख्या में जो जौनसारी है देहरादून जनपद में निवास करते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ अब पॉइंट ये आता है जौनसार बाबर क्षेत्र जो होता है पूरा जौनसारी जनजाति हेतु ही प्रसिद्ध माना जाता है। इनके पर मुख्य भाषा भी दोस्तों जौनसारी मानी जाती है और ये अपने आप को पांडवों का वंशज मानते हैं। किसका दोस्तों? पांडवों का वंशज मानते हैं जौनसारी अपने आप को। और वैसे दोस्तों मेनली अगर देखा जाए तो ये मंगोल और डोम प्रजाति का मिश्रण रूप के रूप में भी जाने जाते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ जो जौनसारी जनजाति में निम्न वर्ग के लोग होते हैं उन्हें कोल्टा लोग कहा जाता है। इसी के साथ अगर हम बात करें दोस्तों कि जौनसार जनजाति में किसी भी व्यक्ति की बीमारी दूर करने के लिए ऊंझा विधि, कौन सी विधि? ऊंझा विधि का प्रयोग किया जाता है। जौनसार में जो भी व्यक्ति भूत प्रेत को भगाने के लिए या भगाता है या जिस भी व्यक्ति पर देवता आता है उसे क्या कहते हैं? माली। उसे क्या कहते हैं दोस्तों? माली कहते हैं। और देवता के द्वारा भूत प्रेत लगे हुए व्यक्ति से भूत प्रेत को भगाने वाले जो प्रोसेस है इसे दोस्तों क्या कहते हैं? उल्टाव विधि कहते हैं। तो उल्टाव विधि और ऊझा विधि या ऊंझा विधि, इसका प्रयोग दोस्तों जौनसारी जनजाति में ही किया जाता है। इसी के साथ ये जौनसारी भाषा बोलते हैं, अपने आप को पांडवों का वंशज मानते हैं दोस्तों। और मुख्यतः इनका समाज, जौनसारी जनजाति का समाज क्या होता है? पितृसत्तात्मक, यानी कि पिता इसमें क्या होता है? पहला होता है, ठीक है। जौनसारी जनजाति में दोस्तों क्या बहुपति विवाह का प्रचलन है। तो कौन सी जनजाति में बहुपति प्रथा विवाह का प्रचलन है? तो जौनसारी जनजाति में। अगला प्रश्न है, जौनसारी जनजाति में लोग अविवाहित लड़की को क्या कहते हैं? तो अविवाहित लड़की को दोस्तों ध्यंती कहा जाता है और विवाहित लड़की को रियांता कहा जाता है। क्या? रियांता। अगला पॉइंट बनता है कि जौनसारी जनजाति में दोस्तों डिगुबा क्या है? डिगुबा, तो डिगुबा क्या होता है दोस्तों जौनसारी जनजाति में? ये ऊन से बनी टोपी होती है, इसे डिगुबा कहते हैं। ऐसी जौनसारी जनजाति में दोस्तों झंगोली क्या होती है? तो जो ऊन से बने पैजामे होते हैं उसे झंगोली कहते हैं। और जौनसारी जनजाति की जो महिलाएं होती हैं वो क्या पहनती हैं? घाघरा पहनती हैं। इसी के साथ साथ जौनसारी जनजाति के लोग दोस्तों या जो जौनसारी जनजाति का समाज है वो तीन वर्गों में बटा रहता है। ये तीन वर्ग कौन कौन से हैं? खसास, कारीगर और हरिजन। खसास। और जौनसारी जनजाति के मुख्य देवता कौन से हैं दोस्तों? तो इनके मुख्य देवता होते हैं दोस्तों कौन? महासु देवता। और जौनसारी जनजाति के लोगों का पवित्र तीर्थस्थल कौन सा है दोस्तों? वो है हनौल, ठीक है। और इनका प्रमुख प्रसिद्ध त्यौहार के रूप में दोस्तों बिस्सू त्यौहार को जाना जाता है, जागड़ा महासु त्यौहार को जाना जाता है, भैला नृत्य लोग खेलते हैं और आ, दीपावली को एक माह के बाद मनाते हैं, ठीक है। जो जन्माष्टमी को अठोई के रूप में मनाते हैं। नोड़ाई त्यौहार जो भेड़ पालकों या पशुपालकों के त्यौहार के रूप में प्रसिद्ध है, जौनसारियों का ही प्रसिद्ध त्यौहार है। मरोज उत्सव जौनसारी लोग मनाते हैं। और भिरौली त्यौहार दोस्तों संतान कल्याण के लिए जौनसारी जनजाति द्वारा मनाया जाता है। पितृसत्तात्मक इसमें परिवार पाया जाता है। बहुपति विवाह की प्रथा है, लेकिन अभी वर्तमान में धीरे धीरे खत्म हो गई है, ठीक है। इसी के साथ साथ में प्रश्न बनता है दोस्तों कि जौनसारी जनजाति में बेबी की, बोई दोदो की और बाजदिया क्या है? तो ये दोस्तों विवाह के प्रकार है। विवाह के बाद लड़की रयांती कहलाती है, विवाह से पहले ध्यंती कहलाती है, ये चीजें, ठीक है। महासु इनके प्रमुख देवता हैं, हनौल मंदिर इनका प्रमुख मंदिर है। अपने आप को ये पांडवों का वंशज बताते हैं। और इसी के साथ साथ दोस्तों खसास, कारीगर और हरिजन नामक तीन वर्गों में ही बटे हुए रहते हैं। मुख्यतः ये मंगोल और डोमो के मिश्रण के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। और कहाँ कहाँ निवास करते हैं सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। बाकी पांडव उत्सव या पायंता उत्सव जौनसारी जनजाति ही मनाती है। इसी के साथ साथ माघ त्यौहार का आयोजन जौनसारी जनजाति के द्वारा किया जाता है। जागड़ा महोत्सव का आयोजन जौनसारी जनजाति के द्वारा किया जाता है। वीर केसरी शहीद मेला जो है वीर केसरी चंद के बलिदान दिवस के अवसर पर जो मनाया जाता है तीन मई को, वो चौलीथात जौनसार बाबर क्षेत्र में ही मनाया जाता है। इसी के साथ साथ मौड़ मेला भी जौनसारी जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। मछमौड़ मेला और जातर नियाडो मेला भी जौनसारी जनजाति के द्वारा मनाया जाता है। इसी के साथ साथ दोस्तों इनकी जो ग्राम पंचायत होती है उसे खुमरी कहा जाता है, खुमरी, ठीक है। तो खुमरी क्या, इनका जो जौनसारी जनजाति की जो पंचायत होती है इसे क्या कहता है, खुमरी कहा जाता है। ये पॉइंट इंपोर्टेंट है। जौनसारी जनजाति में जो ये खुमरी पंचायत होती है इसके मुखिया को क्या कहता है, ग्राम सयाना कहा जाता है, जिसकी भूमिका ग्राम प्रधान के बराबर ही होती थी, ठीक है। इसी के साथ साथ यहाँ पे दोस्तों प्रत्येक परिवार का एक सदस्य खुमरी का सदस्य होता है, फिर उसका एक सयाना सयाना भी बनाया जाता है, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों जौनसारी लोग जंगबाजी नृत्य करते हैं बिस्सू मेले के अवसर पर, और लाड़ू और साकुली जो कि इनके समाज में बिस्सू मेले के प्रमुख पकवान के रूप में जाने जाते हैं, चावल से बने पापड़ लाड़ू और साकुली कहलाते हैं। माघ मेला, बिस्सू मेला, ये इनके कुछ प्रसिद्ध त्यौहार हैं, ठीक है। इतने पॉइंट आपको यहाँ से डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं जौनसारी जनजाति के जो इतिहास के बारे में दोस्तों। बाकी चीज़ें आप लोगों ने लगभग लगभग पढ़ी होंगी, किताबों में आपको देखने को भी मिल जाती है, ठीक है। बाकी इनके कुछ समाज के प्रमुख व्यक्तित्व हैं, जैसे कि जौनसार के आधुनिक कवि रतन सिंह जौनसारी को कहा जाता है, जौनसार का संगीत जनक नंदलाल भारती जी को कहा जाता है, जौनसार का प्रथम कवि दोस्तों पंडित शिवराम को कहा जाता है, फादर ऑफ जौनसार के रूप में भाव सिंह चौहान को जाना जाता है, जौनसारी में राजनीतिक जागरूकता के जनक के रूप में गुलाब सिंह जी को जाना जाता है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको इनसे याद रखने हैं। तो देखिए जौनसारी जनजाति का पोस्टमार्टम कर दिया है हमने, ठीक है, बहुत अच्छी तरीके से। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि तुनवार किस जनजाति का गोत्र है? थारू का है, भोटिया का है, बोक्सा का है या फिर जौनसारी का है? तो तुनवार दोस्तों हमारा क्या, बोक्सा जनजाति का गोत्र है। कौन सी जनजाति का दोस्तों? बोक्सा जनजाति का ये गोत्र है, ठीक है। और सर्वाधिक बोक्सा जनजाति किस जनपद में निवास करती है दोस्तों? अगर यह पूछा जाता है तो सर्वाधिक बोक्सा जनजाति हमारी उधम सिंह नगर जनपद में निवास करती है। और बोक्सा जनजाति की कुल देवी के रूप में किसको जाना जाता है दोस्तों? चैती चैती जो देवी है हमारी, चैती मेले या बालासुंदरी देवी को इनकी प्रमुख देवी के रूप में जाना जाता है। जौनसारी लोग सर्वाधिक उधम सिंह नगर जनपद के बाजपुर, काशीपुर, खटीमा, नैनीताल, ये हल्द्वानी हल्द्वानी के आसपास के क्षेत्रों में निवास करते हैं। और बुक्सार जनजाति के निवास स्थान के कारण ही दोस्तों जो तराई भाबर वाला क्षेत्र है इसे प्राचीन समय में बुकसाण, बुकसाण नाम से भी जाना जाता था। क्या? बुकसाण नाम से भी इसे जाना जाता था, ठीक है। अब यहीं से एक प्रश्न दोस्तों, अभी हाल ही में जो हमारा वैयक्तिक सहायक का एग्जाम हुआ है उसमें पूछा गया है कि जौनसारी जनजाति मुख्यतः किस प्रकार की जनजाति है दोस्तों? तो ये मंगोलायड, मंगोलायड जनजाति के अंतर्गत ये आती है, मंगोलायड, ठीक है। क्या? मंगोलायड याद रखना, भोटिया भी दोस्तों मंगोलायड के अंतर्गत आती है। अब पॉइंट ये बनता है दोस्तों कि जौनसारी जनजाति के लिए बुक्साण शब्द का प्रयोग किसमें किया गया है? तो आईने अकबरी में, आईने अकबरी में जौनसारी जनजाति के लिए बुक्साण शब्द का प्रयोग किया गया है। और बोक्सा के कुछ लोग दोस्तों चंपावत जनपद के बनबसा नामक क्षेत्र में में भी बसे हुए हैं। देहरादून जिले में भी बोक्सा निवास करते हैं, इसे मेहर बोक्सा कहा जाता है। और ये बोक्सा लोग दोस्तों स्वयं को पंवार राजपूत बताते हैं। क्या? स्वयं को ये पंवार राजपूत बताते हैं और सर्वाधिक संख्या में उधम सिंह नगर जनपद में निवास करते हैं, ठीक है। और बोक्सा अपने आप को तो पंवार राजपूत बताते हैं, लेकिन जो विद्वान लोग हैं ये इन्हें मराठों द्वारा भगाए गए लोगों का वंशज मानते हैं, जो कि मराठों ने जिन भी लोगों को मराठा से भगाया था या महाराष्ट्र से भगाया था वो लोग यहाँ पे आके बस गए थे और धीरे धीरे इन्होंने अपने आप को बोक्सा कहलाना शुरू किया, ठीक है। इसी के साथ साथ ये दोस्तों हमारी कुमाऊनी बोली भी बोलते हैं, कुमाऊनी के साथ साथ कुमैया, रज भैंसी और भावरी बोली ये बोलते हैं, भावरी बोली ये बोलते हैं, ठीक है। और बोक्सा जनजाति में कितनी उपजातियां दोस्तों? तो बोक्सा जनजाति की हमारी पांच उपजातियां मानी जाती है। कौन कौन सी? यदुवंशी, पवार, राजवंशी, परतजा और तनवार, ठीक है। यहाँ पर संयुक्त और विस्तृत परिवार पाए जाते हैं दोस्तों। पितृवंशी या पितृसत्तात्मक परिवार यहाँ पे पाया जाता है। चामुंडा देवी या जो चैती देवी है या जो बालासुंदरी देवी है, इनके प्रमुख देवी के रूप में मानी जाती है। इनके प्रमुख त्यौहार हैं दोस्तों क्या? चैती मेला, नौबी, होली, दीपावली, नवरात्रि, ये इनके प्रसिद्ध त्यौहार माने जाते हैं, ठीक है। होगड़, ढलिया, गोटरे, मोरो, ये भी इनके प्रमुख त्यौहार माने जाते हैं। और मुख्यतः दोस्तों जो बोक्सा जनजाति है वह कृषि, पशुपालन और दस्तकारी के लिए काफी प्रसिद्ध जनजाति के रूप में भी मानी जाती है, ठीक है। और बोक्सा जनजाति में जो परिवार होता है दोस्तों, यह सबसे छोटी इकाई परिवार मानी जाती है। और परिवारों से मिलकर ही एक बोक्सा गांव जिसे मंझरा कहा जाता है, तो बोक्सा जनजाति में एक गांव को मंझरा नाम से संबोधित किया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। और जौनसारी सॉरी बोक्सा जनजाति में पांच सदस्यीय एक पंचायत होती है, इसे क्या कहते हैं? विरादरी पंचायत। तो विरादरी पंचायत कौन सी जनजाति में फेमस है? तो ये बोक्सा जनजाति में फेमस है। ये आपको डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं, जिसमें पांच सदस्य होते हैं, एक मुंसिफ, एक दरोगा, दो सिपाही, ठीक है।
और एक जो इनका बिरादरी पंचायत का हेड होता है हमारा, ठीक है। इसी के साथ साथ दोस्तों नैनीताल उधम सिंह नगर जिले में बोक्सा परिषद की भी स्थापना की गई है। चामुंडा देवी इनकी मुख्य देवी है। इसी के साथ साथ साकरिया देवता की ये पूजा करते हैं, खड़ी देवी की भी ये पूजा करते हैं। जादू टोने का अधिक प्रचलन हमारा बोक्सा जनजाति में माना जाता है, ठीक है। बिरादरी पंचायत होती है यहाँ पे, एक मुंसिफ, एक दरोगा और दो सिपाही इसमें होते हैं, ठीक है। और इसके सदस्य वंशानुगत माने जाते हैं। इसी के साथ साथ में ये पांच गोत्रों या उपजातियों में विभाजित होते हैं। पितृसत्तात्मक परिवार यहाँ पे पाया जाता है और ये अपने आप को स्वयं को पवार का राजपूत बताते हैं। इतने पॉइंट आप लोगों को डायरेक्टली दोस्तों बोक्सा जनजाति के बारे में याद रखनी है। और ये बोक्सा जनजाति हो, भोटिया जनजाति हो, थारू जनजाति हो, इन्हें जाति या जनजाति का दर्जा कब दिया गया था? उन्नीस सौ सड़सठ में इन्हें जनजाति का दर्जा दिया गया था। अगले प्रश्न की बात करते हैं दोस्तों कि राज्य में सबसे छोटा रनवे हवाई अड्डा कौन सा है? तो राज्य में दोस्तों सबसे छोटा रनवे हवाई अड्डा है हमारा कौन सा? चिन्यालीसौड़ हवाई अड्डा, जो कि कहां पड़ता है दोस्तों? उत्तर काशी जनपद में पड़ता है हमारा चिन्यालीसौड़ हवाई अड्डा। यही दोस्तों राज्य का सबसे छोटा रनवे हवाई अड्डा है। और इसी चिन्यालीसौड़ हवाई अड्डे को दोस्तों मां गंगा, मां गंगा हवाई अड्डा या मां गंगा एयरपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। अब यहीं से दोस्तों एक महत्वपूर्ण प्रश्न आता है कि उत्तराखंड में कितने हवाई अड्डे स्थित हैं या कितने हवाई सेवाएं स्थित है? तो पांच। एक है उत्तरकाशी जनपद में, जिसे हम कहते हैं चिन्यालीसौड़ हवाई अड्डा। दूसरा है दोस्तों उधम सिंह नगर जनपद के पंतनगर में, जिसे हम कहते हैं फूलबाग हवाई अड्डा, फूलबाग हवाई अड्डा। तीसरा है दोस्तों पिथौरागढ़ जनपद के नैनी सैनी में, जिसे हम कहते हैं नैनी सैनी हवाई अड्डा। चौथा है दोस्तों चमोली जनपद के गौचर में, जिसे हम कहते हैं गौचर हवाई अड्डा। और पांचवा है दोस्तों देहरादून जनपद में, जिसे हम कहते हैं क्या, दून हवाई अड्डा या जॉली ग्रांट हवाई अड्डा। तो ये पांच के पांच हवाई अड्डे या हवाई सेवाएं आपको याद रखनी है। तो प्रश्न बन जाएगा चिन्यालीसौड़ हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? उत्तरकाशी में। पंतनगर हवाई अड्डा या फूलबाग हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? पंतनगर उधम सिंह नगर जनपद में। नैनी सैनी हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? पिथौरागढ़ में। दून हवाई अड्डा जिसे हम कहते हैं जॉली ग्रांट, जॉली ग्रांट हवाई अड्डा भी कहते हैं, ये देहरादून में स्थित है। और गौचर हवाई अड्डा कहाँ स्थित है दोस्तों? ये हमारा चमोली जनपद में स्थित है। अब हवाई अड्डे में सबसे अधिक जो हवाएं, हवा मतलब जो एयरप्लेन्स है वो कौन से हवाई अड्डे में उड़ते हैं? सब, सबसे सक्रिय हवाई अड्डा कौन सा है उत्तराखंड का? तो है दोस्तों हमारा कौन सा? देहरादून हवाई अड्डा, जिसे हम कहते हैं क्या, जॉली ग्रांट हवाई अड्डा। ये पॉइंट आपको दोस्तों डायरेक्टली नोट डाउन करने हैं, जो कि आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है। अब यहीं से दोस्तों एक और प्रश्न बनता है कि पवन हंस कंपनी द्वारा हेलीकॉप्टर सेवा की शुभारंभ कब किया गया था? तो केदारनाथ के लिए पवन हंस कंपनी द्वारा सर्वप्रथम हेलीकॉप्टर सेवा का शुभारंभ दोस्तों 16 मई 2003 को किया गया था। कब? 16 मई 2003 को किया गया था। और उत्तराखंड में आपको बताइए दोस्तों जो परिवहन होता है, सड़क परिवहन, रेल परिवहन और इसी के साथ साथ में हवाई परिवहन या हवाई सेवा के सेवा के माध्यम से यहाँ पे परिवहन होता है। ये सारे पॉइंट आपको डायरेक्टली नोट डाउन कर लेने हैं। तो यहाँ से दोस्तों आपका परिवहन से संबंधित प्रश्न पूछा जा सकता है। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि राज्य में संशोधित सौर ऊर्जा नीति किस वर्ष जारी की गई थी? तो 2018 में दोस्तों राज्य में संशोधित सौर ऊर्जा नीति लागू की गई थी। कब? 2018 में। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि केंद्र द्वारा राज्य को विशेष राज्य का दर्जा कब दिया गया है? केंद्र सरकार द्वारा उत्तराखंड राज्य को विशेष राज्य का दर्जा कब दिया गया था? तो केंद्र सरकार द्वारा उत्तराखंड राज्य को विशेष राज्य का दर्जा दोस्तों एक अप्रैल सन 2001 को दिया गया था। अगर एक अप्रैल 2001 ऑप्शन में नहीं आएगा तो आप दो मई 2001 को भी सही कर सकते हैं, दो मई एक दो हज़ार एक को भी सही कर सकते हैं, ठीक है। और उत्तराखंड दोस्तों हमारा क्या है, एक हिमालयी राज्य है जिसका गठन 9 नवंबर सन 2000 को भारतीय गणतंत्र के सत्ताईसवें राज्य के रूप में तथा हिमालयी राज्यों के क्रम में ग्यारहवें और अंतिम हिमालयी राज्य के रूप में हुआ था, जिसे विशेष राज्य का दर्जा एक अप्रैल दो हज़ार एक को दिया गया था। एक अप्रैल दो हज़ार एक ऑप्शन में नहीं आएगा दोस्तों तो आप आंसर दो मई दो हज़ार एक को भी सही कर सकते हैं। और एक और प्रश्न दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि राज्य में जो भी जल विद्युत परियोजनाएं हैं उसमें राज्य को रॉयल्टी के रूप में कितनी प्रतिशत बिजली मुफ्त में मिलती है? तो बारह प्रतिशत जो बिजली है दोस्तों राज्य को रॉयल्टी के रूप में मुफ्त रूप से मिलती है, ठीक है। इसी के साथ जो इससे पहले वाला प्रश्न था सौर ऊर्जा नीति वाला कि जो हमारा सौर ऊर्जा नीति किस वर्ष लागू की गई थी, तो दो हज़ार अठारह में हमारी सौर ऊर्जा नीति लागू की गई थी। इसी के साथ दोस्तों यहाँ से एक और प्रश्न बनता है कि उत्तराखंड में नवीकरणीय ऊर्जा नीति की घोषणा कब की गई थी? तो नवीकरणीय ऊर्जा नीति की घोषणा दोस्तों उनतीस जनवरी दो हज़ार आठ, उनतीस जनवरी दो हज़ार आठ को नवीकरणीय या नवीनीकरणीय ऊर्जा नीति की घोषणा की गई थी। अगला दोस्तों आपसे मैं दो से तीन पॉइंट पूछ रहा हूं जो कि मैं आपको पहले पोस्टमार्टम क्लास में पूछ चुका हूं। यूपीसीएल की स्थापना कब की गई, इसका मुख्यालय कहां स्थित है? पिटकुल की स्थापना कहां की गई, इसका मुख्यालय कहां स्थित है? यूजेवीएनएल उत्तराखंड जल विद्युत निगम लिमिटेड की स्थापना कहां की गई और इसका मुख्यालय किसकी है, कहां स्थित है? उपनल की स्थापना कब की गई और इसका मुख्यालय कहां स्थित है? ये सारे पॉइंट। और उत्तराखंड जल संस्थान की स्थापना कहां की गई और इसका मुख्यालय कहां स्थित है? और उरेडा, उरेडा की स्थापना कब की गई और इसका मुख्यालय कहां स्थित है? ये सभी प्रश्नों के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताने हैं। और अगर आपको नहीं आ रहे हैं तो आप पुरानी वीडियो देख लीजिए। मैं आपसे कह रहा हूं दोस्तों, पुरानी जो पोस्टमार्टम क्लासेज है आप उनको देख के जाइएगा एग्जाम में, आपको निश्चित ही फायदा मिलेगा। पूरा पेपर देख के आपको ऐसा लगेगा तीन चार प्रश्नों को छोड़ के कि यार ये चीजें मैंने पढ़ी हुई हैं, पढ़ी नहीं है तो सुनी हुई है, तो ध्यान से आपको क्लासेस को रिवीजन करके जरूर चले जाइएगा, ठीक है। बाकी जो ये प्रश्न था कि केंद्र सरकार द्वारा उत्तराखंड राज्य को विशेष राज्य का दर्जा कब दिया गया, तो इसका आंसर मैंने आपको बता दिया दोस्तों, कब, एक अप्रैल दो हज़ार एक को उत्तराखंड राज्य के द्वारा या उत्तराखंड को केंद्र सरकार द्वारा क्या दिया गया था, विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था। अगला पॉइंट यहां से बनता है दोस्तों कि उत्तराखंड राज्य में वैट कब लागू हुआ था, वैल्यू एडेड टैक्स उत्तराखंड राज्य में कब लागू हुआ था, इससे संबंधित एक प्रश्न है। तो ये हुआ था एक अप्रैल दो हज़ार पांच को, एक अप्रैल दो हज़ार पांच को राज्य में वैट लागू हुआ था। अगला प्रश्न बनता है उत्तराखंड राज्य का वित्तीय वर्ष कब से प्रारंभ होता है, तो एक अप्रैल से वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है। अगला प्रश्न है कि उत्तराखंड राज्य में आरबीआई की एक शाखा कब और कहां खोली गई थी, तो उत्तराखंड राज्य में आरबीआई की एक शाखा खोली गई दोस्तों, वो कहां खोली गई थी, देहरादून में खोली गई थी। कहां पे दोस्तों, देहरादून में खोली गई थी। और कब खोली गई थी, तीस जून दो हज़ार छह को देहरादून में आरबीआई का एक कार्यालय या शाखा खोली गई थी। ये पॉइंट आपको डायरेक्टली नोट डाउन करना है। उत्तराखंड राज्य में जो कर है, मतलब सबसे कर के अंतर्गत यहाँ पे जो वैट लागू हुआ था वो देश, मतलब उत्तराखंड राज्य में वैट लागू करने वाला देश का कौन सा राज्य बना था, तो बाईसवां राज्य था उत्तराखंड भारत का, जिसने अपना यहाँ पे वैट लागू किया था, ठीक है। अगला पॉइंट ये बनता है दोस्तों कि राज्य में या राज्य के राजस्व का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा कर है? तो राज्य के राजस्व का सबसे बड़ा स्रोत है दोस्तों व्यापार कर या फिर वाणिज्य कर। व्यापार कर या वाणिज्य कर सबसे बड़ा कर का स्रोत है, ठीक है, उत्तराखंड में। ये पॉइंट भी आपको डायरेक्टली नोट डाउन करना है। अब यहाँ से एक और पॉइंट मैं आप लोगों से पूछ लेता हूँ जो मैं पहले करा चुका हूँ कि जीएसटी लागू करने वाला उत्तराखंड भारत का कौन सा राज्य था? जीएसटी लागू करने वाला उत्तराखंड भारत का कौन सा राज्य था? इसका आंसर भी नहीं आ रहा है तो वही कहूंगा कि पुरानी वीडियो देखिए। इसीलिए मैं आपसे प्रश्न पूछ रहा हूं कि आपने पुरानी वीडियोस कितनी देखी हैं और आपको कितना याद है। और दोस्तों मैंने एक चीज ये नोटिस करी हुई है कि वीडियो मैं आपको कोई भी चीज गलत बोल देता हूं तो आप लोग वही कमेंट करते हैं कि सर ये गलत बोल दिया, ये गलत बोल दिया। लेकिन यार जो मैं आपसे प्रश्न पूछ रहा हूँ आप उसके भी तो आंसर देने के प्रयास करो ना। आपने, आपको याद कितना है, आपने इतनी चीजें पढ़ी हुई हैं, आपको इसमें से कितनी चीजें याद है? बहुत कम लोग हैं जो हमारा क्वेश्चंस का आंसर देते हैं कमेंट बॉक्स में। तो यार कोशिश कीजिए कि आप क्वेश्चन का आंसर सही समय पे दे दो। और यहीं से एक और प्रश्न आपको बता देता हूं मैं कि उत्तराखंड राज्य में सहकारिता समिति अधिनियम कब पारित किया गया? तो उत्तराखंड राज्य में सहकारिता समिति अधिनियम दोस्तों हमारा 2003 में पारित किया गया था। कब किया गया था? 2003 में पारित किया गया था। और राज्य की अर्थव्यवस्था के बारे में बात करें दोस्तों, राज्य अर्थव्यवस्था में जो द्वितीय क्षेत्र का योगदान है वो बढ़ रहा है या घट रहा है, एक बार ये भी प्रश्न पूछा गया है। तो द्वितीय क्षेत्र का योगदान दोस्तों हमारा क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, ठीक है। द्वितीय क्षेत्र का योगदान बढ़ रहा है और प्राथमिक क्षेत्र का योगदान घट रहा है। और द्वितीय क्षेत्र के कंपैरिजन में तृतीय क्षेत्र की बात कर रहे हैं तो तृतीय क्षेत्र का जो योगदान है सर्वाधिक रूप से बढ़ रहा है, ये भी पॉइंट आपको डायरेक्टली नोट डाउन करना है। और प्राथमिक क्षेत्र का योगदान क्या हो रहा है, घट रहा है। और प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र क्या होते हैं, ये आपने इकोनॉमिक्स में दोस्तों पढ़ा हुआ होगा, नहीं पढ़ाया तो एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा। और एक और प्रश्न एग्जाम में पूछा गया दोस्तों कि उत्तराखंड की अर्थव्यवस्था में आय का प्रमुख स्रोत क्या क्या है, मतलब आय के प्रमुख स्रोत क्या क्या है, ये प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। तो वन संपदा आय का प्रमुख स्रोत है दोस्तों, पर्यटन भी यहाँ के आय का प्रमुख स्रोत है, खनन भी आय का प्रमुख स्रोत है, फिल्म उद्योग भी यहाँ पे आय के प्रमुख स्रोत के रूप में जाने जाते हैं। तो ये कुछ जो हमारे हैं सभी आय के प्रमुख स्रोत के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि राज्य में पहली बार निवेश सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? तो आप यहाँ से थोड़ा सा जल्दी जल्दी चलते हैं। तो उत्तराखंड राज्य में सबसे पहली बार निवेश सम्मेलन कब हुआ था? ये हुआ था दोस्तों 2018 में उत्तराखंड राज्य में सबसे पहले निवेश सम्मेलन हुआ था। अगला पॉइंट ये बनता है दोस्तों कि उत्तराखंड राज्य गठन के पश्चात में राज्य में सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम विकास अधिकरण की स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी 2006 में। क्या? उत्तराखंड राज्य सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम विकास अधिनियम या अधिकरण की स्थापना कब की गई थी? 2006 में की गई थी। इसी के साथ में एक और पॉइंट यहाँ से बनता है कि उत्तराखंड सरकार द्वारा औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? 8 जुलाई सन 2001 को औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी। और नई औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? 26 मार्च 2003 को नई औद्योगिक नीति की घोषणा की गई थी। और निवेश सम्मेलन का आयोजन सर्वप्रथम कब हुआ था? 2018 में दोस्तों हुआ था, ठीक है। औद्योगिक प्रोत्साहन नीति कब लागू की गई थी? 1 अप्रैल 2008 से दोस्तों उत्तराखंड राज्य में औद्योगिक प्रोत्साहन नीति लागू की गई थी, जिसके तहत ये कहा गया था कि औद्योगिक नीति जो है इकतीस मार्च 2018 तक लागू रहेगी, लेकिन अभी इसे वर्तमान में एक्सपेंड कर दिया गया है। अब इसके तहत दोस्तों जो उत्तराखंड के जिले हैं उनको दो श्रेणियों में बांटा गया है औद्योगिक प्रोत्साहन नीति के तहत। एक है श्रेणी ए और दूसरा है दोस्तों श्रेणी बी, जो कि एग्जाम में एक बार प्रश्न पूछा जा चुका है कि औद्योगिक प्रोत्साहन नीति के तहत कि कौन सा जो हमारा जनपद है श्रेणी ए में आता है, श्रेणी बी में आता है। फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम पेपर में पूछा गया था। तो याद देखिएगा श्रेणी ए में कौन कौन से आते हैं, पिथौरागढ़ आता है दोस्तों, उत्तरकाशी आता है, चमोली आता है, चंपावत आता है और रुद्रप्रयाग आता है। वहीं श्रेणी बी में कौन कौन सा आता है दोस्तों, पौड़ी आता है, टिहरी आता है, अल्मोड़ा आता है और बागेश्वर, देहरादून, नैनीताल का कुछ क्षेत्र, ये सब मिला के हमारा श्रेणी बी के अंतर्गत आता है। और उत्तराखंड के लिए औद्योगिक विजन प्लान कब तक तैयार किया गया था, 2020 तक तैयार किया गया था। अब यहां से आपके लिए एक प्रश्न है कि सिडकुल की स्थापना कब की गई थी, कमेंट बॉक्स में आपको ये बताना है। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि भीमतल्ला में वूलन टेक्सटाइल पार्क प्रस्तावित है, यह भीमतल्ला किस जनपद में स्थित है? तो भीमतल्ला दोस्तों हमारे कहाँ पे, चमोली जनपद में स्थित है। और वूलन टेक्सटाइल पार्क उत्तराखंड में कहां पर स्थित है, डायरेक्टली ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है, तो भीमतल्ला में स्थित है। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि राजकीय आयुर्वेदिक औषधि निर्माणशाला किस जिले में स्थित है? तो राजकीय आयुर्वेदिक औषधि निर्माणशाला दोस्तों उत्तराखंड के हरिद्वार जनपद में स्थित है। कौन सी जनपद में? हरिद्वार जनपद में स्थित है। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि निम्न में से कौन सी रचना रस्किन बॉन्ड की नहीं है? Access from water life, Uttarakhand 15 years of development, Indian ghost या फिर लोन फॉक्स डांसिंग। तो इसमें से दोस्तों Uttarakhand 15 years of development Rachna Ruskin Bond की नहीं है, तो ये रचना किसकी है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि कुमाऊनी लोक साहित्य की पृष्ठभूमि नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो कुमाऊनी लोक साहित्य की पृष्ठभूमि नामक पुस्तक लिखी है दोस्तों किसने? त्रिलोचन पांडे जी ने। किसने? त्रिलोचन पांडे जी ने। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि निम्न में से कौन सी पुस्तक एच डी वाल्टन की नहीं है? British Garhwal gazetteer, Almora gazetteer, Dehradun का गजेटियर या फिर देहरादून का गजेटियर। देखिए दोस्तों British Garhwal gazetteer H D Walton ji की पुस्तक है, अल्मोड़ा गजेटियर्स भी एच डी वाल्टन जी की पुस्तक, H G H G Walton हो गया यहाँ पे, ठीक है। गढ़वाल का गजेटियर भी एच जी वाल्टन जी की पुस्तक है, जबकि देहरादून का गजेटियर दोस्तों हमारा एच जी वाल्टन जी की पुस्तक नहीं है। तो ये किसकी पुस्तक है? तो ये है दोस्तों प्रकाश थपलियाल जी की। देहरादून का गजेटियर किसकी है? प्रकाश थपलियाल जी की पुस्तक है। अगले प्रश्न की बात करते हैं कि मध्य हिमालय मासिक पत्रिका का प्रकाशन किस जिले से होता था? तो मध्य हिमालय मासिक पत्रिका का आयोजन दोस्तों हमारा पिथौरागढ़ जनपद से होता था। कौन से जनपद से? पिथौरागढ़ जनपद से। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा सेवेंटी नाइनवा कि राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान का श्री रघुनाथ कीर्ति परिसर कहाँ स्थित है? तो राष्ट्रीय संस्कृत संस्थान का श्री श्री रघुनाथ कीर्ति परिसर दोस्तों उत्तराखंड के देवप्रयाग जनपद में स्थित है। ठीक है, देवप्रयाग कहाँ पड़ता है? टिहरी गढ़वाल जनपद में, जहाँ पे अलकनंदा और भागीरथी नदी का संगम होता है और यहीं से हमारी गंगा नदी का उद्गम माना जाता है। तो अलकनंदा और भागीरथी यानी कि सास बहू के संगम स्थल के रूप में भी देवप्रयाग को ही जाना जाता है। और आज का आपका लास्ट क्वेश्चन और होमवर्क का क्वेश्चन है दोस्तों, जिससे हम अगले वीडियो की शुरुआत करेंगे कि दो हज़ार चौदह में जड़ी बूटी संग्रहालय की स्थापना किस जनपद में हुई थी? गोपेश्वर, हरिद्वार, चमोली या फिर अल्मोड़ा। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर करिएगा, कमेंट जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ में वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। Thank you, thanks for watching video, see you next time. धन्यवाद।